लो बन भी गई आपकी Portfolio Website बन गई कितने 10 मिनट के अंदर। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है train with shubham चैनल पे। और आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक प्रोजेक्ट जहां पे हम लोग अपनी एक पर्सनल Portfolio Website को managed cloud hosting के थ्रू डिप्लॉय करने वाले हैं। भैया Portfolio Website की जरूरत क्यों है? देखो, अगर आप 2024 में इंटरव्यूज दे रहे हो और अपने पास एक Portfolio Website नहीं है, एक डिजिटल रेज्यूमे नहीं है, तो आप काफी बिहाइंड हो। क्योंकि अगर आप एक सिंगल लिंक किसी को भी शेयर कर दो और उस वेब पेज पे आपकी सारी डिटेल्स, आपके सारे प्रोजेक्ट्स, आपकी सारी क्वालिफिकेशंस हो, तो कितना मजा आ जाएगा। तो इसीलिए Portfolio Website होना बहुत ज्यादा जरूरी है और आज हम लोग वही बनाने वाले हैं। बट मैंने पूछा था अपने कम्युनिटी पोस्ट में कि managed cloud hosting के थ्रू बनाओ Portfolio Website या शेयर्ड होस्टिंग के थ्रू बनाओ, तो बहुत सारे लोग को डिफरेंस नहीं पता था। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं डिफरेंस से कि cloud hosting, manage cloud hosting, VPS, shared hosting के बीच में डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले ये सब समझ लो कि जब भी हम लोग AWS, Azure, GCP इन सब पे अपनी वेबसाइट बनाते हैं या फिर एप्लीकेशंस को डिप्लॉय करते हैं, वो क्लाउड होस्टिंग होती है, क्योंकि हम लोग क्लाउड बेस्ड प्लेटफॉर्म्स पे अपने एप्लीकेशंस को डिप्लॉय कर रहे होते हैं। अगर आप उसी क्लाउड प्लेटफॉर्म को आप खुद मैनेज नहीं कर रहे हो, उसकी सिक्योरिटी, उसका वर्जन, वो सब आप खुद मैनेज नहीं कर रहे हो, जैसे कि cloudways बाय डिजिटल ओशन, अगर वैसे टाइप के सर्विस प्रोवाइडर से आप अगर मैनेज करा रहे हो अपनी क्लाउड होस्टिंग, तो that is manage cloud hosting, जो कि आज के टाइम पे काफी ज्यादा अफोर्डेबल हो जाती है। ऑन the other hand आपको एक वीपीएस मिलता है जहां पे जनरली जो सर्वर रूम बोलते हैं ना, कि सर्वर रूम में अपने सारे सर्वर्स रखे हुए हैं, सारे रिसोर्सेज है, नेटवर्क केबल्स है, सब कुछ उधर ही है। तो जो टेक्निकली बहुत ही ज़्यादा एडवांस रहते हैं वो लोग अपने ऑफिस के लिए एक सर्वर रूम ले लेते हैं और उसी को मेंटेन कर रहे होते हैं। और जो शेयर्ड होस्टिंग होती है वो बेसिकली ऐसे समझो होस्ट गेटर और एपीजी, ऐसे जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहाँ पे एक बढ़िया सा बहुत मस्त सा सर्वर रहता है और उसी सर्वर को बहुत सारे लोगों तक शेयर किया जाता है। मतलब एक सर्वर को 500 लोग भी शेयर कर रहे होते हैं, तो उसका जो प्राइसिंग आता है ना वो बहुत चीप आ जाता है। तो अगर आप प्राइसिंग की बात करो तो AWS Azure की प्राइसिंग अच्छी खासी मिलती है, और अगर आप managed cloud hosting करो तो आप अफोर्डेबल रेट्स में अपने क्लाउड होस्टिंग को मैनेज कर सकते हो। ये चीज बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है, सर्वर रूम्स कोई नहीं लेता आज। तो आज का वीडियो हम लोग करने वाले हैं managed cloud hosting पे, जहां हम लोग cloudways को यूज करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। हम लोग आ जाते हैं cloudways पे, अपना लॉगिन वॉगिन कर लेते हैं। अगर आपको cloudways पे अकाउंट बनाना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप लोगों को रेफर भी कर सकते हो, पचास डॉलर मिल जाएंगे होस्टिंग क्रेडिट्स, और क्या चाहिए यार। और इसमें क्या होता है, देखो सिंपल सा फंडा है, क्लाउड होस्टिंग जैसे AWS, Google, ये सारे हैं, उसको आपको खुद नहीं मैनेज करना है, ये cloudways मैनेज करके देगा। तो let's say मुझको एक वर्डप्रेस का एप्लीकेशन बनाना है जिसका नाम मुझको देना है पोर्टफोलियो, Okay, and server name let's say मुझको देना है माय पोर्टफोलियो सर्वर। ओके, इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ और इसका एक कोई फोल्डर बन जाएगा। अब आपको कौन से सर्वर पे ये एप्लीकेशन बनाना है, आपको डिजिटल ओशन पे बनाना है क्योंकि इसका मंथली ट्वेंटी एट डॉलर्स पड़ेगा, मतलब अगर रेफर करोगे तो फिफ्टी डॉलर्स मिल जाएगा। आप दो महीने फुल फ्री में इसको मस्त चला सकते हो। AWS चलाओगे थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, GCP चलाओगे और महंगा पड़ जाएगा। तो जो प्राइसिंग कंपैरिजन है ना वो भी इधर बहुत आराम से दिख रही है। हम लोग डिजिटल ओशन ले लेते हैं, मस्त अपना अफोर्डेबल, और दो जीबी लोकेशन न्यूयॉर्क करके हम लोग अपना सर्वर लॉन्च कर देते हैं। And within a few minutes आपका सर्वर आपके सामने अप एंड रनिंग होगा। तब तक मैं आपको बता देता हूँ कि ये अपना एप्लीकेशन है किस बारे में। तो हम लोगों ने जैसे cloudways पे एक एप्लीकेशन बनाया वर्डप्रेस का। भैया वर्डप्रेस क्या है? वर्डप्रेस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपने websites, blog, portfolio, e commerce store हर चीज बना सकते हो, थीम से, प्लगइन से, बहुत ही कम कोड लिख के बहुत बढ़िया सी वेबसाइट बना सकते हो। तो हम लोग अपनी Portfolio Website इसी पे बनाने वाले हैं और इसी वर्डप्रेस के थ्रू हम लोग सारी चीजें करने वाले हैं। और यही वर्डप्रेस मैनेज होस्टिंग के थ्रू अपने को cloudways देता है। फायदा बस यही है कि किसी भी तरीके से हमें किसी क्लाउड को, किसी सर्वर को SSH नहीं करना है, वहां पे कोई कमांड नहीं चलानी है, कुछ इंस्टॉल नहीं करना है, बस वहां पे बता देना कि भैया अपने को वर्डप्रेस चाहिए, इस, इस सर्वर पे चाहिए, इस लोकेशन पे चाहिए, एंड बूम आपका पोर्टफोलियो सर्वर क्रिएट हो चुका है और उसके अंदर एप्लीकेशन भी रेडी है। आपको अगर एप्लीकेशन देखनी है तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू है, इस पे जाओ एंड पोर्टफोलियो पे क्लिक कर दो एंड बस हो गया। आपकी वर्डप्रेस की यूआरएल भी आ गई। अगर आप यहाँ पे खोलोगे तो देखो ये आपका पूरा का पूरा वेब पेज रेडी है। कितने मिनट में? पांच मिनट में। अब इसके एडमिन पैनल को अगर मुझको एक्सेस करना है तो ये इसका एडमिन पैनल भी है, ओके। और इसका आईडी पासवर्ड आप यहाँ से, ये मेरा यूजर नेम है तो यूजर नेम और ये मेरा पासवर्ड आ गया। Done, remember me, log in. And within a few minutes आप अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे हो। ये इतना मस्त है ना। अब आप यहाँ पे चाहे जो चाहो बना सकते हो, आपकी मॉनिटरिंग, आपकी कैशे, हर चीज यहाँ पे दिख रही है आपको। कितना कूल है ना। तो बहुत मस्त तरीके से आप अपना application within minutes manage cloud hosting से बना सकते हो। अब यही चीज अगर आप AWS पे बनाने जाते हैं, पहले सर्वर लो, फिर उस सर्वर को आईपी एड्रेस निकालो, SSH के थ्रू कनेक्ट करो, पैकेज इंस्टॉल करो, वर्डप्रेस इंस्टॉल करो एंड सो ऑन। यहाँ पे कैसे पाँच मिनट में हो गया। मेरा वर्डप्रेस है, इसमें मैं प्लगइन्स इंस्टॉल करूँ। मैं ऐसे वर्डप्रेस बहुत एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट ये है कि मैं आपको बढ़िया Portfolio Website बनाना दो मिनट में सिखा देता हूँ। आपको जाना है ऐड न्यू प्लगइन पे और आपको जो भी प्लगइन चाहिए, लेट्स से अगर आपको Portfolio Website बनानी है तो एलिमेंटोर, ये एक प्लगइन रहता है जहाँ पे आप बढ़िया से वेब पेजेस, वेबसाइट बिल्डर मस्त बना सकते हो। और इस चीज़ को दो मिनट में आप इंस्टॉल कर लो, ये पटाख से इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ही इंस्टॉल हो गया है, अब आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए थीम। तो मैं जाऊंगा अपने अपीयरेंस पे थीम्स। अब यहाँ पे बहुत सारी थीम्स रहती है जिसपे आप अपनी Portfolio Website बना सकते हो। मैं ऐड न्यू थीम कर लूंगा और एक थीम है जो मुझको बड़ी अच्छी लगती है जिसका नाम है पोर्टफोलियो वेब। और भाई ये मस्त है, जैसे ये है JSON portfolio resume, hi I am a developer. इसको आप प्रीव्यू करके भी देख सकते हो, वो पूरा दिखा देगा कि ऐसा ऐसा दिखता है, hi I am a developer ये वो। तो आपको जो भी चाहिए, वेब डेवलपर, यूएक्स डिजाइनर या फिर hi I am best designer, best developer, जो भी है आप ले सकते हो। मैं पहले वाली उठा लेता हूँ, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। बढ़िया, अपनी फोटो यहाँ लगाएंगे, नाम लगाएंगे, मस्त एक्टिवेट भी कर लेते हैं। एक्टिवेट कर लिया, okay, get started with portfolio web, लो ये चल भी गई, बन भी गया, बताओ। और ये करने के बाद थोड़ा टाइम लेगा प्रोसेस करने में, एंड आपको वो पूछेगा कि कुछ कुछ क्या क्या इंपोर्ट करना है। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहो डायरेक्टली तो इसे यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो, यस इंपोर्ट डेमो। ये जो पूरी की पूरी वेबसाइट है, ये Portfolio Website, ये आपके Portfolio Website पे जो आपका सर्वर है वहां पे मस्त इंपोर्ट हो जाएगी। मतलब जब आप इधर जाओगे एप्लीकेशन यूआरएल पे ऐसे ओपन करोगे तो वहां पे आपकी Portfolio Website ये बन गई होगी। अभी यहाँ पे कैसे वो इंपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट इज इन प्रोग्रेस, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, बट थोड़ी देर बाद आप इसको रिफ्रेश करोगे, मस्त आपको यहाँ पे आपके फोटोज वोटोज आने लगेंगे। देख रहे हो फोटोज वोटोज आ रहे हैं, बढ़िया मस्त एकदम। अब थोड़ी थोड़ी देर में देखना, विजिट माई साइट कर लो और जाके देख लो, आपकी पूरी ले बन भी गई, आपकी Portfolio Website बन गई कितने 10 मिनट के अंदर। अब अगर मुझको इसको एडिट करना है, मैं डायरेक्टली कस्टमाइज पे जाऊंगा और जैसे ही मैंने कस्टमाइज पे क्लिक किया, यहाँ पे ये पूरी सेटिंग खुल जाएगी। अब लेट्स से मुझको होम मेन कंटेंट एरिया को एडिट करना है, मैं गॉट इट पे क्लिक कर दूंगा, जो मुझको चाहिए। Let's say about me, hello I am U A, नहीं भाई हम तो DevOps engineer है, तो हाय हेलो I am क्या shubham londhe, और, uh, सब्सक्राइब कर दो, ओके डन। अब यहाँ पे आपके जो भी चेंजेस है मस्त यहाँ पे दिख जाएंगे। और जो भी आपको डालना है, लेट्स से आपको स्किल्स डालनी है, आपको स्किल्स अपनी फोटोशॉप नहीं डालनी है, आपको स्किल्स कुछ और डालनी है, लेट्स से कोडिंग डालनी है, तो आप वो कोडिंग डाल सकते हो। लेट्स से 90% की जगह 80% कोडिंग डालनी है तो वो वहां पे 80% लिख के आ जाएगा। और आपको जो और कुछ भी डालनी है, पोर्टफोलियो डालना है या जैसे भी डालना है, वो यहाँ पे आप एडिट करते रहोगे। ये देखो यहाँ आ गया। तो इस तरह से आप बढ़िया सा अपना पेज एडिट कर सकते हो। अब क्वेश्चन आता है कि भैया ये Portfolio Website तो खैर बन गई, अब इसकी पब्लिक आईपी लेके डोमेन नेम पे कैसे लगाए, तो वो भी बहुत आसान है। आप जाओगे अपने cloudways पे और यहाँ पे जैसे ये ब-, बताया मैंने managed cloud hosting है, तो आपको बस डोमेन मैनेजमेंट पे जाना है और आपको अपना डोमेन ऐड कर देना है। लेट्स से आपके डोमेन का नाम है portfolio dot train with Shubham dot com. तो ये जो train with Shubham dot com है ना, ये डोमेन आपको परचेज करना पड़ेगा। गो डैडी से ले लो, होस्टिंगर से ले लो, कहीं से भी ले लो। तो मैं आ चुका हूँ गो डैडी पे, मेरे train with Shubham dot com domain के पास। मैं जाऊंगा डोमेन पे और अपने डीएनएस को मैनेज करूंगा। डीएनएस को मैनेज करना बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, अपना जो वर्डप्रेस का एप्लीकेशन है उसकी जो पब्लिक आईपी है वो इधर बस मैप कर देनी। कैसे मैप करेंगे, ऐड न्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करूंगा, चूज एन ऑप्शन पे ए रिकॉर्ड क्लिक कर दूंगा। अब नेम में मुझको portfolio dot train with Shubham डालना है, तो portfolio dot train with Shubham तो ये है ही, तो इसको सब डोमेन भी बोल सकते हैं। और यहाँ वैल्यू में आईपी एड्रेस आनी चाहिए जो हम cloudways पे जाके इसके एक्सेस डिटेल पे जाके पब्लिक आईपी निकाल सकते हैं। तो इसको कॉपी कर लो और यहाँ पे जाके पटक दो और टीटीएल में कस्टम डाल दो और डिफॉल्ट में 600 सेकेंड्स डाल दो और सेव कर दो। जैसे ही आप सेव करोगे आपको यहाँ पे अपडेटिंग डीएनएस रिकॉर्ड आ जाएगा and success your DNS record has been updated. अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने cloudways पे जाके अपने डोमेन मैनेजमेंट पे जाना है और यहाँ पे ऐड डोमेन कर देना है। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप जाओगे portfolio dot train with Shubham dot com पे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो चलेगा नहीं, वो ऐसा आएगा वेबसाइट अनअवेलेबल। क्यों? क्योंकि ये जो डोमेन है ये cloudways मैनेज होस्ट सर्विस पे बढ़िया से एडेड नहीं है। तो यहाँ पे मैं उसको portfolio dot train with Shubham dot com को ऐड कर दूंगा एंड सेव चेंजेस कर लूंगा। ये एक आध दो मिनट लेगा और आपके जो चेंजेस है एडिशनल डोमेन्स के वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएंगे एंड आपका पोर्टफोलियो डोमेन यहाँ पे ऐड हो गया है। अब मैं क्या चाहता हूँ, इस पोर्टफोलियो डोमेन को अपना प्राइमरी डोमेन बनाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे तीन डॉट पे करूंगा और मेक प्राइमरी पे क्लिक कर दूंगा और सेट एज प्राइमरी पे इसको मैं बना दूंगा। तो जो ये मेरा वर्डप्रेस और one two three four five six dot cloudways dot com है, ये प्राइमरी डोमेन था। अब इसको चेंज हो जाके क्या बन जाएगा, मेरा portfolio dot train with Shubham ये मेरा चेंज हो जाएगा। ये अगेन एक आध मिनट लेगा और अपने डीएनएस को अपडेट कर देगा और अपना पोर्टफोलियो डोमेन अपडेट हो चुका है। तो portfolio dot train with Shubham अभी प्राइमरी डोमेन है। अगर मैं इधर जाऊंगा और अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो सबसे पहले तो मुझको एक वार्निंग आएगी कि भाई आपका पेज प्रोटेक्टेड नहीं है, बट आपकी वेबसाइट बढ़िया से डिप्लॉय हो चुकी है। आप चाहो तो इसको एडिट करके अपना जो भी नाम है जैसे ये सब चीजें ये डाल सकते हो। मैं नहीं चाहता हूँ एडिट करना क्योंकि अगेन वो वर्डप्रेस का ट्यूटोरियल नहीं बनाना चाहता हूँ। मैं बस आपको सिखाना चाहता था कि आप कैसे एक as a DevOps engineer manage hosting से Portfolio Website को पब्लिक आईपी में किसी डोमेन के साथ मैप करके बढ़िया Portfolio Website डिप्लॉय कर सकते हो। तो आई होप आपको इस वीडियो से एक बढ़िया Portfolio Website फ्री में बनाना आ गया होगा। अब समझते हैं इसको एच जो ये नॉट सिक्योर आ रहा है HTTPS कैसे बनाए, तो उसका भी तरीका बहुत सिंपल है। यहाँ पे SSL सर्टिफिकेट पे जाना है और लेट्स एनक्रिप्ट ये सर्विस से आप SSL सर्टिफिकेट बना सकते हो। भैया अगर मैं SSL पे एक अच्छा सा इन डेप्थ वीडियो बनाऊं कि SSL होता क्या है, HTTPS सर्टिफिकेट्स कैसे बनाते हैं, ये सब पे बनाऊं, तो मुझको कमेंट में SSL लिख के बताओ और मैं आपके लिए एक इन डेप्थ ट्यूटोरियल लेके आ जाऊंगा फॉर SSL। तो यहां तक वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए train with Shubham channel. Thanks for watching.